राम राम भाई सारे भाई ने क्या हाल चाल है। PankajPanchalVlogs में आप सभी का स्वागत है। वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पहले भी आपने वीडियोज़ को प्यार दिया और अभी आगे भी प्यार देते रहना। चैनल को कर लो सब्सक्राइब, ज़्यादा से ज़्यादा कर दो शेयर। आपके सामने न्यूली लॉन्च महिंद्रा की न्यू इंटीरियर के साथ XUV400 electric vehicle आपके सामने खड़ा है। आज इसकी पूरी की पूरी डिटेल रिव्यू करेंगे। ये अपना mahindra XUV400 EL Pro EV variant है। जी हाँ, इलेक्ट्रिक गाड़ी है। इसमें आपको पहले दो वेरिएंट आपको देखने को मिलते थे। पहले मिलता था इसमें EC और EL, अभी मिलने लगा आपको EC Pro और EL Pro। जी हाँ, दो वेरिएंट और इसमें ऐड कर दिए गए न्यूली इंटीरियर के साथ। इसका प्राइस आपको पंद्रह लाख उनचास हज़ार रुपये देखने को मिल जाता है एक्स शोरूम, जो इसका बेस मॉडल है। और बाकी डिटेल्स की बात करें तो इसमें आपको ड्यूल टोन ऑप्शन देखने को मिल जाता है और साथ के साथ इसमें कॉपर्स के एलिमेंट्स की भरमार कर, कर दी गई है महिंद्रा ने। न्यूली जो इसमें टच दिया गया है कॉपर का दिया गया है। उसके बाद इसकी लेंथ, हाइट, इसका ग्राउंड क्लियरेंस, सारी की सारी चीज़ें सेम है, कोई भी चेंजमेंट नहीं किया गया इसमें।
तो भाई इसका चार्जर जो पहले आपको सामने मिलता था वही आपको अभी भी चार्जर देखने को मिल जाता है। इस चार्जिंग में आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, वो आपको मैं बाद में बताऊंगा, पहले बता देता हूँ। इसका टायर, इसका टायर साइज़ वही आपको 16 इंच के जो एलॉय व्हील्स है उसके साथ आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस सेम है जैसा मैंने आपको बताया। उसके बाद ड्यूल टोनिंग में है तो आपको ऊपर की कॉपर की जो छत है कॉपर कलर में दिख रही होगी। साथ में जो इसके ओ आर बी एम से पहले नॉर्मल आते थे इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल, लेकिन अभी, अभी अगर आप गाड़ी को लो-, लॉक करोगे तो आपके ओ आर बी एम से जो फोल्ड हो जाएंगे। पहले ये वाला फीचर्स नहीं था। अब चलते हैं इसके फ्रंट में और आपको दिखाता हूँ इसका डिज़ाइन। फ्रंट में लुक क्या चेंजमेंट की गई है। लुक इसकी चेंजमेंट की गई है कि इसमें आपको कॉपर्स की जो फिनिशिंग है वो देखने को मिल जाएगी। बम्पर पर, इसकी फ्रंट ग्रिल पर, इसका लोगो जो आपको कॉपर में देखने को मिल जाए, जो इसकी लुक को थोड़ा सा मैं आपको बताऊं ब्यूटीफुल बना रहा है। ऐसी बात नहीं है, महिंद्रा ने काम किया है। उसके बाद अगर हेडलाइट्स की बात करें तो आपको डीआरएल सेटअप के साथ मिल जाती है हेडलाइट्स, और इसमें आपको येलो फोकस के साथ जो इसकी आपकी प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स है वो आपको देखने को मिल जाती है डीआरएल सेटअप के साथ। अगर इसके फॉग लैम्प्स की बात करें तो इसमें आपको जो इसका बल्ब है वो आपको येलो फोकस वाला देखने को मिल जाता है। जी हाँ, येलो बल्ब, बल्ब मिलता है, हाइलोजन बेस जो इसका है येलो बल्ब देखने को मिल जाता है फॉग लैंप्स में। उसके बाद यहाँ पर आपको कॉपर के एलिमेंट देखने को मिल जाएंगे। जो इसका बम्पर है वो नीचे इसका एरोडायनेमिक के लिए इसकी जो डिज़ाइन किया गया है कि रेंज अच्छी रहे। और गाड़ी की जो चाबी आपके सामने दिख रही है इसमें आपको दो चाबियाँ प्रोवाइड कर दी जाती है, जिसमें आपको जो महिंद्रा लोगो है वो आपको कॉपर में देखने को मिलेगा। फ्लिप की है दोनों की दोनों, आपको डमी की नहीं मिलती इसमें, दोनों की दोनों आपको जो की है वो आपको लॉकिंग वाली मिल जाती है। कोई आपको डमी की प्रो-, प्रोवाइड नहीं करा, दोनों आपको बढ़िया की दे रहा है महिंद्रा। साथ में अगर बात करें इसके क्या क्या फंक्शन है तो इसमें लॉक, अनलॉक और इसमें आपको बूट स्पेस ओपन करने के लिए इसका बटन देखने को मिल जाता है। उसके बाद अगर बात करें इसकी बाकी फीचर्स की तो इसमें आपको क्या क्या और डिटेल्स देखने को मिलती है। इसमें आपको दो बैटरी पैक्स देखने को मिल जाते हैं, एक अपना 34.5 किलोवाट का और एक मिल जाता है आपका 39.5 किलोवाट का। जो आपकी रेंज की बात करें तो आपकी बैटरी जो है एक आपकी दे देता है ती-, 375 किलोमीटर की और एक दे देता है आपको 420 किलोमीटर। जी हाँ, जैसा आपको डिस्प्ले पे दिख रहा है। उसके अब बात कर लेते हैं इसके चार्जर की। इसमें आपको कौन सा चार्जर प्रोवाइड किया जाता है। इसमें आपको तीन टाइप के चार्जिंग पॉइंट्स मिल जाते हैं। जैसे अगर 16 एम्पेयर वाली अगर आप घर पे चार्ज करोगे तो आपको 12 घंटे में, और आपकी 7.2 किलोवाट वाला एसी चार्जर जो देते हैं उसमें आपको 6 घंटे में चार्जिंग हो जाएगी। अगर डीसी चार्जर से च-, इसको चार्ज करोगे तो आपको 50 मिनट के आपकी गाड़ी फुल चार्ज होती है बैटरीज। और इसमें आपको I P sixty eight rating वाली जो इसकी वाटर प्रूफ है वो बैटरीज आपको देखने को मिल जाती है। उसके बाद अगर बात करें इसकी वारंटी गारंटी की, कितनी आपको प्रोवाइड की जाती है, महिंद्रा आपको 3 साल की अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी प्रोवाइड कर रही है महिंद्रा अभी बैटरी की जो इसकी वारंटी है वो। और अगर बात करें दूसरी वारंटी की तो आपको 8 साल में 1,60,000 किलोमीटर्स की जो वारंटी है जो बैटरी की वो मिल जाती है। अगर आपकी 8 साल में एक डेढ़ लाख किलोमीटर चलती है और उसके अंदर आपकी बैटरी ख़राब होती है तो उसमें आपकी महिंद्रा पूरी पूरी हेल्प करेगी। उसके बाद बढ़ते हैं इसकी बैक प्रोफाइल पर। बैक प्रोफाइल में आपको कोई भी चेंजमेंट देखने को मिलेगा, सेम वही बैक प्रोफाइल है, लुक वही क्यूटी इसकी निकल के आ रही है। और बल्कि अगर इसके एंटीना की बात करें तो वो आपको चेंजमेंट देखने को मिल जाता है। पहले आता था इसका नॉर्मल एंटीना, अभी दे दिया आपको शार्क फिन एंटीना। और इसमें पीछे भी आपको डी फोगर, वाइपर और बैक लाइट्स देखने को मिल जाती है। लोगो जो इसका है इसमें भी आपको कॉपर के जो है कलर में देखने को मिलेगा। और पीछे आपको दिख ही रहा होगा X U V four W E L pro variant E V की बैजिंग और X U V four W की बैजिंग। बैक लाइट्स की बात करें तो इसकी आपको पूरी की पूरी डी आर सेटअप देखने को मिल जाता है। और टर्न इंडिकेटर जो आपको हाइड्रोजन बेस बल्ब के साथ जो इसके होते हैं वो। नीचे बात करें दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। इसका व्हील की, की बात करें तो इसमें आपको स्टेपनी प्रोवाइड की जाती है। अब खोल देते हैं इसका बूट स्पेस। बूट स्पेस भाई आपको मैं बता दूं बहुत ही यूटिलाइज बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। बूट स्पेस इसका 378 लीटर का इसका बूट स्पेस है, जिसमें आपके काफ़ी अच्छा स्पेस जो है यूटिलाइज हो जाता है। और साथ ही साथ सीट्स की बात करें तो आपको 60-40 स्प्लिट सीट सीट देखने को मिल जाती है, जिसके अगर आप दो बंदे जा रहे हो और आपको बूट स्पेस ज़्यादा बढ़ाना है तो आप उसको 60-40 स्प्लिट करके अपना बूट स्पेस बढ़ा सकते हो आराम से। और इसमें आपको पीछे एक लाइट्स भी देखने को मिल रही है जो जल रही है, वो इसमें आपको पी-, पीछे बूट स्पेस वाली लाइट देखने को मिल जाती है। देखिए ये रही, जी हाँ, पीछे भी आपको एक लाइट प्रोवाइड की गई, रात को अंधेरे में अगर कुछ सामान वगैरह निकालना हो तो आराम से निकाल सके। अब चलते हैं इसकी इंटीरियर की तरफ। तो सबसे पहले चलेंगे इसकी पैसेंजर पीछे सीट्स पर। तो पीछे सीट्स पर डोर में कोई भी चेंजमेंट नहीं की गई, सेम डोर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, कोई भी चेंजमेंट नहीं है। वही कप होल्डर इसका और पेपर होल्डर्स। पीछे अगर बात करें तो इसमें आपको अच्छा थाई सपोर्ट और इसकी सीट्स जो है वही कंफर्टेबल सीट आती है जो पहले आती थी, बहुत ही अच्छी सीट जो महिंद्रा आपको प्रोवाइड कर रही थी। और इसमें अगर बात करें इंटीरियर की तो अंदर भी आपको डुअल टोन इंटीरियर देखने को मिल जाता है। देखिए यहाँ पर इसके जो हैंडल से पहले नॉर्मल आते थे, अभी आपको क्रोम फिनिशिंग में आपको इसके डोर हैंडल्स देखने को मिल जाते हैं और नीचे आपको ब्लैक पियानो फिनिश में दिख रही होगी। यहाँ पर आपको दो एसी वेंट्स, फ़ोन रखने के लिए स्पेस और एक चार्जिंग पॉइंट सी टाइप का, और एक आपको मिल जाता है बारह वोल्ट का पावर सॉकेट जो इसके यहाँ पर चार्जिंग के लिए या फिर आप किसी भी इंस्ट्रूमेंट के लिए यूज़ कर सकते हो आप। सीट्स बढ़िया हैं इसकी, पीछे आपको एक आर्मरेस्ट मिल जाता है, उसके साथ साथ आपको इसमें मिल जाते हैं तीन हेडरेस्ट, ठीक है, और तीन बेल्ट्स देखने को मिल जाती है जो अपनी बहुत ही कंफर्टेबल और कुशनी सीट्स के साथ। अब बढ़ते हैं इसके इंटीरियर की तरफ, मेन इंटीरियर की तरफ। इसमें क्या आपको चेंजमेंट दे, देखिए पूरा का पूरे इंटीरियर आपको चेंज कर दिया गया। पहले आता था थ्री डबल ओ वाला इंटीरियर, लेकिन अभी आपको न्यूली इंटीरियर अपडेट करने के बाद ड्यूअल टोनिंग में ब्लैक पियानो फिनिशिंग में देखिए यार कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। और जो क्रोम की जो ये यहाँ पर, सॉरी क्रोम कह रहा हूँ मैं, आपकी जो कॉपर्स की जो फिनिशिंग दी गई है वो देखिए कितनी क्यूट लग रही है, लोगो वगैरह। और इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो आपको इसका infotainment system ten point two five inches का जो आपको इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, वायरलेस एप्पल कारप्ले, साथ के साथ नीचे आपको dual tone climate control AC देखने को मिल जाता है। जी ड्यूल टोन यानी अगर आपको पैसेंजर बैठा है तो वो अपना अलग एसी चेंज चला सकता है कि अपना जितना टेम्परेचर सेट करना और आप अपना अलग कर सकते हो। पावर बटन जो मिलता है वो स्टार्ट मिल जाता है। नीचे आपको दो ए टाइप के जो है चार्जिंग पॉइंट्स मिल जाते हैं, वायरलेस चार्जर मिल जाता है। और इसके गियर शिफ्टर की बात करें तो ये आपको ब्यूटीफुल सा गियर शिफ्टर देखने को मिल जाता है। जो पहले इसका गियर शिफ्टर था वही है, खाली इसमें कॉपर्स के एलिमेंट्स आपको देखने को मिलेगी, लाइनिंग वगैरह दिख रही होगी वो। और यहाँ पर भी पूरी ब्लैक पियानो फिनिशिंग और ये कॉपर की स्ट्रिप का पूरा अच्छा काम किया गया है। उसके बाद अगर बात करें तो पीछे तो आपको कप होल्डर्स देखने को मिल जाते हैं बड़े बड़े, जिसमें आप अपनी आराम से अपने कप वगैरह रख सकते हो या फिर अपनी बोतल वगैरह यहाँ पर प्लेस कर सकते हो। उसके बाद अगर इसके हैंड ब्रेक की बात करें तो इसमें कोई भी चेंजमेंट नहीं है, वही हैंड ब्रेक पुराने वाला आपको हैंड ब्रेक दिया गया है, कोई भी चेंजमेंट नहीं किया गया। इसके आर्मरेस्ट की बात करें तो इसके आर्मरेस्ट में भी अच्छा खासा आपको स्पेस देखने को मिल जाता है, हैवी आर्मरेस्ट है। ग्लव बॉक्स की बात करें तो इसमें भी आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिलता है, डीप ग्लव बॉक्स है जैसे पहले आता था इसका फोर डबल होगा। भाई कंफर्टेबल के मामले तो ये गाड़ी जो है बहुत ही अच्छी है अपनी जो टाटा नेक्सॉन हो उसके मामले। यहाँ पर आपको सीट एडजस्टेबल मिल जाते हैं, हाइट एडजस्टेबल और सीट जो एडजस्टेबल इसके मिल जाते हैं। स्टेयरिंग की बात करते हैं भाई, अब स्टेयरिंग इसका पूरा का पूरा चेंज कर दिया गया, इंटीरियर चेंज करा तो स्टेयरिंग भी चेंज किया गया। क्या दिख रहा है आपको जी? आपने मेरी पहली वीडियो देखी होगी तो ये आपको सेवन डबल ओ वाला जो स्टेयरिंग है वो महिंद्रा प्रोवाइड कर रही है। बहुत ही अच्छा और क्यूट स्टेयरिंग है जो पकड़ने में और स्टेबिलिटी में बहुत ही अच्छा है, क्योंकि सेवन डबल ओ वाला। यहाँ भी आपको कॉपर की जो लोगो इसका दिख रहा होगा। एक साइड में आपको इसके जो मिल जाते हैं वॉल्यूम कंट्रोल्स सारे के सारे, जो इसके वॉइस कंट्रोल्स एक साइड में मिल जाते हैं आपको क्रूज कंट्रोल्स, और सामने आपको मिल जाते हैं चार एयर बैग, फाइव स्टार इसकी सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। और साथ के साथ इसका जो कनेक्टिंग वाला जो फीचर्स आता है महिंद्रा दे रही है अपना ऐप वाला, वो भी आपको उसके अंदर भी आपको लगभग पचास से साठ फीचर्स जो है देखने को मिल जाते हैं फ़ोन कनेक्टिंग के साथ। अब कर लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को ऑन। जी हाँ, इंफोटेनमेंट सिस्टम देख लिया। अब देखिए इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी आपको 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है फुली डिस्प्ले इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। पहले आपको फुली जो है डिस्प्ले वाला कलर जो इसका जो डिस्प्ले है वो देखने को मिल जाती है। पहले आपको इसका नॉर्मल मीटर आता था, लेकिन अभी इसकी पूरी डिजिटलाइज कर दिया गया है, उसकी वजह से बहुत ही क्यूट लग रही है। अगर सनरूफ की बात करें तो नॉर्मल सनरूफ है, जैसा पहले सनरूफ इसमें आता था, अपना थ्री डब्ल्यू में आता है, वही वैसा ही सनरूफ इसमें आपको फोर डब्ल्यू में मिल जाता है। सिंगल स्टार जो बटन है वो से ओपन हो जाता है और सिंगल से बंद हो जाता है।
तो भाई ये थी इसकी सारी की सारी डिटेल्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, ज़्यादा से ज़्यादा कर दो शेयर।
अब अगर बात करें इसकी बाकी डिटेल्स की तो इसमें आपको five star global NCAP की रेटिंग मिल जाती है।
अगर आपको गाड़ी चाहिए तो डिस्प्ले जो नंबर दिख रहा है उस पर कर लीजिए कॉल और अपनी गाड़ी करवा लीजिए बुक जल्दी से जल्दी।
जो डिस्प्ले पर अगर आपको नंबर दिख रहा है, अगर आपको गाड़ी बुक करवानी है तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हो और अपनी गाड़ी।
जय श्री राम सारे भाई ना, जय श्री राम।